नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है टाटा के इस हेवी ट्रक के बारे में ल्पी टी बाई एलिस पच्चिस सी के बारे में काउल कैबिन के साथ आता है ये और आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी वीडियो है अगर आप इसे पर्चेस करने वाले हैं तो क्योंकि माईलेज टॉर्क और प्राइज ये बहुत बड़ा कैलकुलेशन होता है हमारे लिए अगर हमें पर्चेस करना है तो तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बीना किसी देरी के दोस्तों अभी इसके पहले जितने भी माउडिल आते थे 22C के पहले वो बंद हो चुके है ये ये बीए 6 फेस्ट वाला निव वेरियंट है इसमें आपको कमिन्स का डिजल इंजन आता है 6.7 लीटर का इंजन आता है 6 सिलेंडर के साथ और उसी के साथ में हमें मिलता है 200 HP का हाई टॉर्क 2300 आर्पियम पे इसके फ्योल टैंक की कापेसिटी 300 पेस्ट लीटर है इसमें आपको देखने को मिलते है 14 वील्स उसी के साथ इसमें हमें मिलता है 950 न्यूटन मिटर का हाई टॉर्क वो भी 1800 आर्पियम तक अब बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइज और माईलेज के बारे में तो इसकी एक शोरूम प्राइज है 44 लाक रूपए और फिर माईलेज की बात करेंगे तो 3 से 3.5 और 4 तीन से 4 तक का माईलेज है लेकिन कभी कभी हमने ऐसा भी सुना है कि ये माईलेज के बारे में 3 से भी नीचे जाता है यही देखना है कि आप 44-45 लाक रूपए इसको sufficient है और दूसरी बात माईलेज आपको लगबग लगब तीन का मिलता है तो वह आपके लिए ठीक है वो सब calculation करना है उसी के साथ आप जो body बनाने वाले है वह आपके लिए आपके माल के लिए comfortable है क्या वह भी देखना है और उसके बाद ही decide करना है कि आपको यह वाला लेना चाहिए या नहीं आप दोस्तों यह है B6 फेस्ट वाला वेरियंट है तो इसके साथ हमें और भी कुछ features मिलते हैं जैसे की cruise control, hill start assist मिलता है इसके साथ, engine brake, multimod, fuel economy switches मिलते हैं वो सब कुछ मिलता है जो कि आज की आपको ज़रू थे 2023 में तो उम्मीद करता हूं आज की यह जान करी आपको अच्छी लगी है समझ में आई है और आपको आसान हो जाएगा आपकी इसका जब आप चैन करोगे की 45,00,000 हम इसको लगा रहे हैं उसके साथ हैं हमें 3 का mileage देता है उसके साथ fuel tank capacity जो 365 लिटर दी है वो हमारे लिए ठीक है हमारे route के लिए कैसी रहेगी इसके जाएगा और वो सब कुछ calculation करके order जो भी इससे related vehicles है उसको compare करके मुझे लगता है आपको यह decision लेना चाहिए इतनी बड़े amount आप लगा रहे है तो मुझे लगता है यही आपके लिए better रहेगा कि आप सारे vehicles को compare करे calculation करे और जो आपके लिए best results देगा वही को आप purchase करें बह